दिल्ली बाड में डूब रही है, लाल किला से लेकर राजगार तक पानी भरा हुआ है इस बीच दिल्ली के हालात को लेकर कॉंग्रिस ने CMK जिवाल पर निशाना साधा है कॉंग्रिस का कहना है कि दिल्ली सरकार गया जिम्मेदार है कॉंग्रिस नेता पवन खेडा ने आरोप लगाया है कि CMK जिवाल ने कोई काम नहीं किया उनका कहना है कि CMK जिवाल ने पत लिखकर कहा है कि हतनी कुंड से पानी न छोड़ा जाए तो क्या हर्याना के लोग डूब जाएं? वहां से पानी छोड़ा जाना था और पानी आगे निकलना था लेकिन आपने नाले साफ नहीं किये